नमस्कार दोस्तों, आज हम एक ऐसी बीमारी पे वीडियो लेके आए हैं जो प्लॉट में लग जाए तो पूरे प्लॉट को ख़राब कर देती है, जिसे हम collar rot, dumping off, जड़ गलन आदि के नाम से जानते हैं, जो कि बहुत ही भयंकर बीमारी है। इस बीमारी के कई मुख्य कारण हैं, जैसे कि अधिक पानी देना और एक फसल को बार बार लेना, मिट्टी की ख़राब गुणवत्ता जैसे कि ट्राइकोडर्मा, सूडोमोनास, इनका बहुत कम प्रयोग करना। इन सब कारणों, ये सब मेजर कारण है जिनकी वजह से collar rot की अधिक प्रॉब्लम आती है। collar rot के लक्षण, collar rot में पौधा ऊपर से मुरझाने लगता है और जो उसका तना होता है उसमें सूखने लग जाता है, जिससे कि वह पौधा मरने लग जाता है। इस बीमारी से बचने के लिए हम पौध का ट्रांसप्लांट करने के बाद ड्रेंचिंग करनी चाहिए, जिससे कि उसमें कम पानी लगे और ड्रिप से भी बहुत कम पानी छोड़ना चाहिए कि ज़्यादा पानी ही मुख्य कारण बनता है इसका। ज़्यादा नमी की वजह से ही यह बीमारी आती है प्लॉट के अंदर। कम पानी और नॉर्मल ज़्यादा कोशिश करें कि ड्रेंचिंग से पानी को दे ताकि उसमें ये बीमारी का कारण ना बने। अगर हम बात करें इसके इलाज की तो इसमें पौध रोपाई के बाद तीन से चार पाँच ड्रेंचिंग हमेशा करनी चाहिए। ड्रेंचिंग में अगर हम ऑर्गेनिक लेते हैं तो हमें ट्राइकोडर्मा या फिर सूडोमोनास गुड़ में मिला के उसकी ड्रेंचिंग करनी चाहिए। और अगर हम केमिकल में लेते हैं तो कैप्टन ले ले या बाविस्टिन ले ले, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड ले ले और बैक्टीरियल के लिए स्ट्रेप्टोसाइक्लिन ले ले। इन सब की अलग अलग दिन एक एक बार ड्रेंचिंग करनी चाहिए, जिससे कि पौध में बीमारी के लक्षण बहुत कम हो जाते हैं और आगे पौध सुरक्षित रहती है। अगर आप इन सब की प्रिवेंटिव में ड्रेंचिंग कर देते हैं तो हमें इस रोग का खतरा बहुत कम हो जाता है। और किसान भाइयों, हमेशा ध्यान रखें, जब भी नए प्लॉट की तैयारी हो तो उसमें ट्राइकोडर्मा और सूडोमोनास का ज़रूर प्रयोग करें, उसको खाद में मिला के और तब उसमें बेड के अंदर डालें। इससे इस collar rot की समस्या से बहुत ज़्यादा निजात मिलेगी। अगर हम बात करें इसके नुकसान की तो अगर दस हज़ार पौधे लगाए हैं तो उनमें से कम से कम चार हज़ार पौधों को यह ख़राब कर सकता है। तो आप देख सकते हैं कितनी गंभीर बीमारी है ये। वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। कोई भी प्रश्न है कमेंट करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय किसान, जय हिंदुस्तान।